नमस्कार साथियों स्वागत है आपका हमारे चैनल LMP31 ब्लॉग में साथियों आज हम जिस जगे को स्पोर्ट करने वाले हैं वह इस्थान है भगवान कलकी का जो मंदिर बनना है भव्य मंदिर बनना है उसका सिलन्यास कल भारत के प्रधानमंत्री नर्यन्द बोधी जी ने किया है वहाँ हम लोग चल रहे हैं और देखेंगे जहाँ पर सिलन्यास किया है उस जगे भी जाने प्रयास करेंगे और उनके कलकी धाम के ट्रस्ट के अध्धेश आचार प्रमोट कश्णन जी उनसे भी भेट हो जाए ऐसा प्रयास करेंगे तो चलिए भगवान का नाम लेकर अपनी यात्रा की शुरुवात करते हैं जय भोले नाज, जय बाबा कलकी महराज की, जय हो दोस्तों मेरी यह यात्रा भी दो चरणम है पहले मैं जाओंगा, बंडा एक स्थान पढ़ता है सज्ञापूर में वहाँ पर मेरे मित्र है नितिन मिश्रा जी, मैं उनको अपने साथ लूँगा उसके बाद, आगे का सफर, मुरादाबाद, मुरादाबाद तक और मुरादाबाद से कलकी धाम जो की, ग्राम एचोडा, कमबोह, संभल जीले में पढ़ता है वहाँ तक हम लोग चलेंगे, मेरे घरदे करीब 280 किलोमीटर मैप में दिखा रहा है पहले पेट्रोल फुल गला देते हैं गाड़ी में, उसके बाद चलते हैं देखे किस आराम से भीया पुरा फुल गर दो पुरा भर दो उपर तक, डरो मत बस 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 पेट्रोल भराके, अब हम लोग निकले हैं दोस्तों मैं बता रहा था कि भगवान कलकी, जो अभी अवतार हुआ नहीं है, लेकिन हमारे पुराणों में, जिसे कलकी पुराण अलग से है, और अनिकई पुराणों में, भवविश पुराण में इसका विश्तरद विवरन है कि कहा होगा कैसे होगा, किस जगेब होगा, उनके माता पिता का नाम, उनके भाईयों का नाम सब वरनित है, क्योंकि सास्त्रों से जड़ा मामला है इसलिए मैं, क्योंकि मैं सास्त्री नहीं हूँ, इसलिए यहां पर उचित नहीं है, कुछ गलत हो जाएगा, तो फिर उसमें विवात पैदा होगा इसलिए आप लोग जाके देख सकते हैं, वापे पढ़ सकते हैं तो यह भगवान विश्वू के नव अतार तो अभी तक हो चुके हैं जिसमें मतस्य अतार कूर्म अतार, वराह अतार नर्सिंग अतार, वामन अतार परश्राम अतार, शेराम अतार, क्रशन अतार, वामात्मा बुद्ध अतार, नव अतार तो हो चुके हैं, और दस्वाँ अतार जो की कलियूक के अंत और सतियूक की सुरुवात की संदिकाल में होना है, ऐसा ऐसा पुराणों में वरनित है, हम हम लोग बंडा पहुच गए हैं, देखो नितिन महराज जी, हमारे मित्र, हमको बुला लिए, हम सव किलोमेटर चल के आ गए यहां पे, नव बज रहाई सुबे का, और इनकी दुकानों भी बंद हैं, आटो पार्ट्स की दुकान करते हैं, आइसा बिचित्र दोस्त हैं, हमारा क्या हम बता हैं, दोस्तों, हमने कहा दाया, लेट हो जाएंगे, मत करना, आप देखो, एक गंटा, डेड़ गंटा, डेड़ गंटा करीब इनतजार के बाद, यह देखो, पदा रहे हैं यह लाल स्वेटर, आप गाड़ी को वेटर पाइपाट तो अब दोस्तों है हमारे मित्र नितिन जी के पिता जी थे वह वहां गय हुए है इसलिए वह रास्ता बता रहे थे कैसे जाना है साट कट कैसे होगा जो यह आसानी से हम लोग पहुंच सकते हैं और हम लोग वहां से निकल कर अब सीधे मुरादाबाद हमको जाना है मुरादाबाद से बाई तरफ करीब 20-22 किलोमेटर रास्ता कटा हुआ है उस पे जाना है एचोड़ा कंबोज ग्राम में वहां पे ही कलकी धाम का निर्माण हो रहा है अचार प्रवट कर्शन जी के नितित्त में और दोस्तों हम लोग चर्चा कर रहे थे कि यह दसवां अवतार है भगवान का नव अवतार तो पहले हो चुके हैं और इस अवतार के बारे में पूरी पूर्ण विवरण उनके माता पिता उनकी पतनी उनके बच्चों उनके भाईयों सब का विवरण कहां पर इस्थान होगा सब का विवरण उनने हमारे पुराण परेली में बाई तरफ देखिये यह बरेली का प्रशिद बसड़ा सेटलाइट नाम से जो है वो है कि और यहीं से चाचा जी ने बताया था कि कि दाहिनी तरफ एक रस्ता गया और बिचके किनारे होके वही सीदे आगे जाके मुरादाबाद मुरादाबाद से फिर संभल जिले में एचोड़ा कंपोज कंपोः वाली जगे पर जाना है तो यहां तो काफी ट्राफिक है किसी तरह बच बचा के निकल नहीं है बरेली एक महानगर है किसी तरह से ट्राफिक निकल जाए तो ज्यादा ठीक है क्योंकि सहर के अंदर समय बहुत लगता है लेकिन किसी ने बताया कि वह बहुत लंबा है जैसा हो आप लोगर कोई बरेली का हो तो कृप्या कमेंट बाक्स में अवस्य बताए दुपहर का करीब एक सवाव बज रहा है तो कुछ जलपान वगरा कर लेते हैं उसके बार चलते हैं आगे चाय चाय पीने की इच्छा हो रही थी तो एक प्यारा सा बहुत सुंदर सा बाहर से एक धावा टाइप का दिखा सिंग धावा सायद है वहीं चलके कुछ चाय पी लेते हैं फिर चलते हैं अपनी यात्रा को कांटीनू करेंगे और भगवान श्री कलकी धाम का जो शिलन्यास होना है बरेली के आगे कलीब 4-5 किलो मेटर पेट धावा है तो करीब कई बज रहा है एक डेड़ बज रहा है तो कुछ खाना पीना खाने के लिए रुका हूं तो घर से हमारे मित्र नितिन जी देखिए पोड़ी लेकर आये थे वह खाने जा रहे हैं और चाय पीने जा रहे हैं कर निकलते हैं चाय भी आ गई है वारी जी रालू जाना चाय भी आ गई है जाए चाय तो आ गई बहुत अच्छी है क्या है यह कुछ्चा मिर्चे वाला कि वह जब दूस्त है या कि चलिए बोदेन करके बाद बाइक में मिलते हैं दोस्तों जैसे खाना खा के हम लोग निकले बाल बाल बच गया आज वरना काफी चोटिल हो जाते थोड़ी से चोड लगी है हुआ यह कि मैं अपना मफलर उसी चाय वाली दुकान पर भूल आया था करीब वहां से 200-300 मीटर आगे निकला था कि मुझे याद आया तो मैंने अपनी बाइक सड़क के बिल्कुल किनारे बलकि सड़क पर भी नहीं थी सड़क किनारे मिट्टी पर थी उस पर हमने लगा दी और यह सोच रहते कैसे इसको यूटर लेते हैं और फिर जाके अपना मफलर लेते हैं और इतने मैं ना जाने कहा अब हम और मेरे मित्र नितिंजी दोनों लोग सड़क में गुरें मेरे घुटने में कुछ हलकी खरोच आई है पैंट फट गई है पूरी तरीके से जूता फट गया है और गाड़ी में भी बहुत ज्यादा डेमेज नहीं हुआ अब इसको वापस ही में सही कराएंगे लेकिन भगवान कल्की का नाम लेते हैं हमने अपनी यात्रा को सुरुवात कांटिन्यू रखा है पहले तो यह हो रहा था कि हम लोग नहीं जाते हैं वापस जाएं लेकिन हमने का आप दर्सन करके ही आएंगे उस स्थान का जहां पर भ गाउं जाने को कटा हुआ है यही है साथ यही बाई तरफ यही रस्ता है सीधा 20-22 किलो मेटर सीधे वहीं कलकी धाम पर ही मिलेगा ऐसा बताया है लोगों ने हम लोग यहां से निकले हैं अच्छा दोस्तों कलकी धाम आने चुकि अभी मंदिर बना नहीं है वहां एक छोट कलकी का मंदिर है उससे थोड़ा हटके यह पांच एकड़ जमीन पर यह मंदिर का निर्माल करार है और वहां पर जो है अभी तो खाली जगह है वहां केवल भूम पूजन हुआ है अधार शिला रखी गई है आज कितना हरा बरा रस्ता है गयों कहते हैं पांच वर्ष में मं को स्थापित किया जाएगा और कलकी भगवान के नाम से दो मंदिरे हैं और बड़ी तपस्या करने पड़ी है प्रमोट किश्ण जी को इस मंदिर का आज सिलन्यास होने साथ-8 साल पहले अखिले जी की सरकार थी सिलन्यास होने वाला ही था कि एक दिन पहले यह कहकर रोंग लगा दी थी कि मंदिर बनने से सांपरदाइक सवहार्थ बिगड़ जाएगा आपसी सवहार्थ बिगड़ जाएगा इसलिए मंदिर नहीं हुआ पूरी कानूनी लड़ाई लड़के सुप्रीम कोड तक प्रमोट किश्ण जी जीते हैं तब जाके यह मंदिर निर्माट होन मंतिर जी ने कल सम्हुदित किया था आज भी बेरेकेट्स वेकर आज भी लगे हुए हैं यह प्रसासा ने हटाये नहीं है कुछ खांसी आ रहे हैं दोस्तों को साथ सर्द हवा की वज़ेस हो गया है और यह बाई तरब जो आपको छोटे-छोटे टेन टाइप देख रहे है वो यह गिशालाएं हैं जहां तक वहां भी हम लोग सीधे चलते हैं और सबसे पहले वहां जाएंगे जिस स्थान पर कल भूम पूजन किया है माननी प्रधान मंत्री जी ने माननी योगी जी ने और आचार प्रूमर्ट कृष्ण जी ने जिसका लाइव तो टीवी पे चला था लेकिन मैं स्वयम जाके वह यह पहला यूट्यूब चैनल होगा जो वहां जाके उसको उस जगे को आप लोगों तरह पहुंचा रहा है तो आप लोगों इस निवेदन है यह आपने दिखिए इसे अनुमत ले लेते हैं पहले यहीं पर से लनिया से ही पर हुआ था कर दोस्तों मैं कह रहा था कि यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब पर रहें बेल आइकाउन को वह से दमाएं और यदि आप फेस्बूक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो मेरे चैनल को फालो करें ऐसा हाथ जोड़कर आप लोगों से विंती है करपया सिखर दें आप लोगों का फालो करते हैं लाइक करते हैं तो मोटिवे सब्सक्राइब अनुमत ले ली थी हो सकता है यहां भी सुरक्षा विवस्ता हो ऐसा लग रहा है वहां देखने से कैमरे में नहीं आ रहा है लेकिन ऐसा लग रहा है कि वहां पर पुलिस विवस्ता है तो ऐसा कुछ होगा तो उनसे भी अनुमत लेंगे कि अंदर तक जाकर ह वीडियो बना सके चलके देखते हैं दोस्तों यह कर रहते हैं कि प्रमोर्ट किष्ण जी ने बहुत तवस्या की है इस धाम को वास्वी गुरूप प्रदान करने में और अब ऐसा प्रतीत हो रहा कि अब अब अबस्यों के रहेगा वले अभी पांच साल का समय आराम से बीच जाएगा अब अध्या धाम की बाद भागवान के कल की रूप जो है उसका मंदिर भवी मंदिर हम लोग बविच में देखेंगे ऐसी आसा है अंदर जा सकते हैं सर एक थोड़ा वीडियो बना लें अरी जोते दो तार के जाएंगे सुरक्षा व्यवस्था में जो पुलिस वाले भाई लगे थे उनका मैं बहुत आवारी हूं को उन्होंने अंदर जाकर वीडियो बनाने की अनुमद मुझे दी है तो दोस्तों यह वही स्थान है जहां कल माननी प्रधान मंतिजी ने इसी पीली चौकी जो रखी हुई है इ पहले शिला इसी पर रकी थी पूझा करके फिर उन्होंने वो शिला उस गड़े में रकीती माननी योगी जी भी थे जैसा कि सभी लोगों ने देखा यह सब वही विकुस आये सिटीज में इसे रखा है इसे हिर्खा आप अन्दर आने के अनुमत है नहीं किसी की मेरा अब पूरा जो जैसा होना चाहिए वो इसे जाएंगे और किसी चीज़ को हाथ नहीं लगाएंगे इससाब से उन्हें अनमत दी है हम लोग अब जल्दी देखें वही इस्थान है अब यही अधार शिला है प्रक्रदी गई है मंदिर निर्माण जल्दी जल्दी शुरू हो ज लेकिन यहां आने के लिए आपको मुरादाबाद तक आना पड़ेगा मुरादाबाद एक बड़ा सहर है उत्तरप्रदेश का और यहां तक किसी भी माध्धम से आ जाईए फिर यहां से आप तो अगर अपने अपने वहां से आ रहें तो बहुत अच्छा है क्योंकि अपने यह थोड़ा दिक्कत हो जाता है इसलिए अभी मेरी यही आप लोगों को सलाह है कि आप जब आईए तो अपने वहां से आईए अभी भी दर्शन कर सकते हैं मुझे ठन लग गई है दोस्तों मुझे खांसी आ रही है हवा लग गई इक बाइक से तोड़ा चोड भी लग गई थी क्या बदाया था कि बाइक में टक्कर मार दी थी यह दोस्तों इसका दर्शन कीजिए आप और यही शिला हजारों वर्स तक जो अधार शिला है एक ऐसे मंदिर को अपने अधार पर रोक कर रखेगी जो हजारों वर्स तक टिकार रहेगा जय कल की महराज की जय हो जय हो पधार मंत्री बोजी जी का भी आदभार कि उन्होंने अपने हाथों से इसकी अधार सिला रखी है हम लोग वहां से अब निकल कर जा रहे हैं वह अधान जहां पर आचार जी अपना निवास बनाए हैं वहां एक कल की भगवान का मंदिर है वहां भी दर्शन करेंगे और अगर अगर प्रयास करेंगे आचार प्रमोट कर्शन जी से भी भेट हो जाए तो में रस्ता तो अचार जी कहां दूसरा है लेकिन हम लोग रस्ता में पर नम उर्पाय थोड़ा आगया आगया तो यह गली होके हम लोग निकल ले हैं गली से हो करके हम लोग उसी में गाउं के अंदर मकान है जो जगे है तो यह गाउं की गलिया है दोस्तों इसमें से न वहां मिलेंगे आप लोगों से भी भेंट कराएंगे उनकी देखिए पहुंच गया है देखिए सुरक्षा बे उस्ता बाहर जहीं लगया है कि प्राइवेट सेगरोटे एजन्सी वाले भी हैं पुलिस वाले भी हैं बहुत महात्मून वेक्ति हैं आचार जी सुरक्षा होनी चाहिए बहुत अच्छे व्यक्ति भी हैं ऐसा बताते हैं लोग हम लोग अंदर यह देखिए यह बरिसर बना है इसमें वह कलकी स्री कलकी धाम जो लिखा आपको दिख रहा होगा इस्क्रीन पे वह कलकी भगवान का मंदिर उन्होंने बनवा रखा है लेकिन मुख्यम मंद मंदिर अब उसका से लन्यास हुआ है हम लोग यहां पर दर्शन करेंगे मिलेंगे अपना आप लोगों से निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें फेस्बूक पेज को फालो कर लें और यहां आए अवस्य आए एक बार दर्शन करने अपना जो भी स्वच्छा से जो अनसधान आप दे सकते हैं मंदिर इंवान में अवस्य दे मेरी हाध जोड़कर प्रातना है दोस्तों कि यह मंदिर हमारी सांसिक्रीच धरोहर होते हैं । वह उन्से मेरी भेड़ भी हो गई है उनका वह जा रहे हैं साइद दिल्ली जा रहे हैं तो मंत्रों चरण हो रहा है इसलिए अब आप मंत्रों चान ही देखिए कि अब आप अब आप अब आप वेदा ते भोज़त माया हा अगने जिवा मना वाहा सूर्जा चाचाचो विश्वेलो देवाह अबसा गमान ले आपसा अबसा अब आप इस्ते वाइरंगा एक रखकालों वेप्यासे महेते बाहेतां जादायों शता वेन्नो सारादों देवा जत्रान शत्राजरा संतनु नाप्प पुद्रा सों जत्रा पिस्तारों भाण Спान के मानो ल्गजादी ये खता मुलचंतों हो अजेत जोरा येते तिर अन का रिख्वादी तेर मारता भूर्टा साफत्राः दिस्वेदेबाहद देत पंजय जनाः तामठ बिश्टा नत्रमपवाद वूर्जम हो शांति प्छरी शांति नाता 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 है आपजी। करुंई अच्छा अच्छा प्रत्यक बर्स कलकी महुष्चव एवं बिसाल एकसो आठ कुंडी महायग होता है जिसमें देश के प्रमुख अत्ति बिसिष्ट अत्ति राजनीती से भी और महा मंदलेश्व और संकराचारी त्यादी पधारते हैं जो की पहले हमारा ये सिलान्यास होना था किसी कारणवस रुख गया लेकिन जब भगवान की कृप होती तभी सब कार बन पाते हैं तो हमारे बीच में संत बिराजमान है ये भी संत सभी सिलान्यास की अबसर पर आए हुए इनका भी स्वागत करते हैं अभिनंदन करते हैं बंदन करते हैं कल का प्यसाइस ही दिन रहा जो माग सुक्रपक्ष दस्म्याम सुब्त थी दस्मी हैं कल प्रात काल में सुम औहूर्थ में आचारी प्रमूत किश्णम महाराज क्षीनी מח Shopify मुक्य इसंटी शाण। सेंटी काíllक्र माराम गाल की सिलान्याज करने के लिए और भारत यतारी भार उत्रपदेश के मुख्यमंत्री योगी आधित नाजी पधारी जरोनेक सलान्यास करके इवं इस छेत्र के लिए एतिहासिक कलकी धाम जो बनने जा रहा है विशाल भव्य विरात्तम बनने जा रहा है जिस प्रकार से दिल्ली में इवं गुजरात में अच्छर धाम है ठीक उस 28 फुट उचा होगा जिसमें बहुती बड़ा ध्वजवी लगा होगा और ये विशाल काई बने इस छेत्र के लिए परिटन इस्थर मानने होगा जो कि छेत्र में ये ऐसा इस पकार का जो है कोई भी देखने के योग गेवम दार्शन के इस्थर लाएगा दार्शन करने के लिए लोग भारस से ही नहीं बन की विश्व से देश विदेश से भी यहां पर पदारेंगे ऐसे दार्शनिक संत आचारे प्रमोध किष्णम महराश्री जी के इस कल की पीट से एल एम पी 31 विलोग अरुंदीचित एवं नितिनमिस राजी के साथ मैं कल की पीट से आचारे पंडित अखली सुर्शास्त्री जी सभी देश वासियों को सुब कामना मंगल कामना देते हैं जैस्रीकल की भद के बिंदम संतों की तरफ से सुब आश्रीस दोस्तों ये मंदिर का वो मॉडल है जो मंदिर बनके जिसका सेलन्यास कल हुआ है और यही से मंदिर बनके तयार होगा कितना भव्य है इसका मॉडल ही इतना भव्य लग रहा है तो ये कितना भव्य होगा ये देखें दोस्तों वहीं पे जहां पे अभी पंडिजी हमको कि इस तरह से मंदिर बनके तयार होगा तो हमारा यह प्रयास आपको कैसा लगा कमेंट बाक्स में अवस्य बताईए और इसमें कुछ अगर सुधार के आवशकता है तो अभी अवस्य बताईए आप लोगों के सुझाओ हमारे हमारे लिए प्रेणादायक होते हैं अगर कुछ जाना भी है वापस तो आज तो घर नहीं जाएंगे आज मुरादाबाद रुकेंगे उसके बाद कल घर जाएंगे सभी को राम राम जय कल की महराज भारत मता की जय